नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है शिवम धाकड़। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपने ट्रैक्टर से खेत को लेवल कैसे करें। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। साथ ही जो दोस्त पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटे के बटन को ज़रूर दबा दे। देख सकते हो किसान भाइयों, मेरे पीछे ये जो पूरा जो खेत है, अभी हमने इसको लेवल किया है मात्र दो ट्रैक्टर की मदद से। पहले ट्रैक्टर में हमने जो है, जो बड़ा ट्रैक्टर है सात सौ चौवालीस फोर स्टार, इसमें हमने प्लव लगाया है। इसमें प्लव लगाने के बाद देख सकते हो, और पलटी प्लव नहीं लगाया है, सिंगल बॉटम का प्लव लगाकर इसमें पहले जगह को हमने इस तरह खोदा। खोद कर फिर जो हमारा एक और आठ सौ चौंतीस है, इसमें हमने ब्लेड लगाई, पावड़ी रहती है उसको अटैच किया। फिर इसको किस प्रकार चलाना चाहिए, क्योंकि अगर फर्स्ट टाइम अगर हमको चलाना नहीं आता है तो ये क्या है कि खेत को पूरा बिगाड़ भी सकती है। तो आपको लीवर की तरफ ले चलते हैं और किस प्रकार इनसे लीवर रखना है। ये पैंतीस एच पी का ट्रैक्टर है, इसके साथ इसकी मदद से हमने पूरा खेत लेवल कर दिया है। देख सकते हो पानी नहीं आता था इसमें, जगह जगह क्यारियाँ बनानी पड़ती थी। तो सबसे पहले इसमें लीवर की बात करते हैं यहाँ से। तो ये स्वराज का आठ सौ चौंतीस एक्सएम ट्रैक्टर है जो कि पैंतीस एच पी है। सारे स्वराज के ट्रैक्टर में जो है सेम जो है लीवर रहते हैं। तो सबसे पहले हमको जो ये काला जो पोजीशन लीवर है, जो डी सी पी पी सी वाला, पी सी वाले को पूरा इस तरफ आगे कर देना है एक बार का। तो फिर आपकी जो खेत की लेवल देखना है, जहाँ से आप पानी पिलाते हो खेत में, पाट बनाते हो वहाँ से, तो वहाँ आपको सिर्फ जो नीचे जो ब्लेड दी गई है आपको, इस पावड़ी की जो ब्लेड है वो सिर्फ ज़मीन से थोड़ी सी टच होना चाहिए। जैसे कि मेरा जो यह निशान है यहाँ पर, ये बटन लग रहा है, यहाँ पर इसकी ब्लेड टच होती थी, तो इतना रख दिया। फिर इस प्रकार इसको पूरा यहाँ पर रख दिया और फिर काले वाले लीवर को पूरे आगा कर दिया। और फिर जो फर्स्ट अपना जो पहला रहता है, हाई का जो पहला रहता है गियर, उसमें हमने दस की रेस पर पूरे खेत में आसपास आसपास ट्रैक्टर को घुमा दिया और मोड़ पे भी इस ब्लेड को नहीं उठाया। और जो हमारा जो लेवल था, जो पानी जहाँ से मेन जगह से पूरे खेत में क्यारियों में पानी जाता था, वहाँ की लेवल थी इस बटन के बराबर। तो वहाँ से इस बटन के बराबर लीवर डीसी वाले को कर दिया इस बटन की लेवल में। तो पूरा खेत है जो जहाँ से पानी पिलाते थे हम एक जगह से क्यारियों में, उस लेवल में पूरा खेत हो गया। तो किसान भाइयों, आप देख सकते हो, खेत को भी मैं दिखाना चाहता हूँ एक बार आपको इधर चल के खेत किस प्रकार से लेवल हुआ है। अब देख सकते हो ऊपर की साइड से वहाँ से पानी आएगा और इधर नीचे की ओर आएगा। नीचे ऊंची जगह हो गई थी, इस कारण पानी नहीं आ रहा था। इस प्रकार फिर हमने इसको आज ठीक किया और देख सकते हो दोनों ट्रैक्टर की मदद से हमने इसको ठीक किया है। ये सात सौ चौवालीस खड़ा है जो अभी लिया था, इसमें एम बी प्लव लगा रखा है। किसान भाइयों, आशा करते हैं कि आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटे को ज़रूर दबा दे।